इस वीडियो में हम लोग ferranti effect के बारे में देखेंगे और समझेंगे कि ये इफ़ेक्ट transmission line में क्यों आकर होता है। जब transmission line के थ्रू हम लोग पावर को ट्रांसमिट करते हैं तो receiving station पे जो रिसीविंग वोल्टेज रहता है उसका अमाउंट ज़्यादा रहता है कंपेयर टू सेंडिंग वोल्टेज। तो जिस इफ़ेक्ट के कारण वोल्टेज लेवल इंक्रीज हो जाता है उस इफ़ेक्ट को ferranti effect बोला जाता है। आफ्टर वाचिंग द वीडियो अगर आपको लगेगा कि ये चैनल आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को SCBRIBE कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियोज़ आप तक पहुंच सके। क्या होता है कि जब पावर को हम लोग ट्रांसमिट करते हैं तो दो conductor के बीच में इमेजिनरी कैपेसिटर फॉर्म होता है। वहाँ पर दो conductor और दोनों conductor के बीच में जो गैप रहता है वो डाइइलेक्ट्रिक मीडियम का काम करता है। तो इस तरह से दो मेटालिक conductor और डाइइलेक्ट्रिक मीडियम तीनों मिलकर एक कैपेसिटर फॉर्म करता है जो कि इमेजिनरी रहता है। जो कैपेसिटर होता है वो चार्ज स्टोरिंग डिवाइस होता है। तो यहाँ पर भी जब इमेजिनरी कैपेसिटर बनता है ओवरहेड conductor से ट्रांसमिट होने वाले करंट का वहाँ पर ड्रॉप होता है।
तो
कुछ करंट इमेजिनरी कैपेसिटर में ड्रॉप करता है, जिसके कारण करंट का कुछ अमाउंट रिड्यूस हो जाता है। एज वी नो, जब करंट डिक्रीज होगा तो उसके कारण वोल्टेज इंक्रीज हो जाता है। कैपेसिटर फॉर्म होने का दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है उसको यहाँ पर हम लोग समझेंगे। टावर के पास जो इंसुलेटर आता है तो इंसुलेटर्स का जो प्लेट रहता है मेटालिक रॉड के साथ अटैच रहता है। तो यहाँ पर अब क्या होता है कि इंसुलेटर के साथ जो मेटल अटैच है और जो टावर है, टावर यहाँ पे जो है वो भी मेटल का बना हुआ रहता है, स्ट्रक्चर जो है वहाँ पर वो मेटल का बना हुआ रहता है। तो दो ठो मेटल और बी-, उसके बीच में जो एयर गैप रहता है, दोनों मेटल के बीच में जो एयर गैप रहता है वो डाइइलेक्ट्रिक मीडियम का काम करता है। तो यहाँ पर भी एक कैपेसिटर बन जाता है जहाँ पर चार्ज स्टोर होता है, करंट का वहाँ पे ड्रॉप होता है, और जब करंट का ड्रॉप होता है तो उसके कारण करंट रिड्यूस होता है, और जब करंट रिड्यूस होता है तो उसके कारण वोल्टेज इंक्रीज हो जाता है। तो इस तरह से ferranti effect में क्या होता है कि इमेजिनरी कैपेसिटर फॉर्म होता है। तो इस तरह से capacitance के कारण ferranti effect अकर होता है।
इसके कारण transmission line में करंट का ड्रॉप होता है, इसलिए वहाँ पर पावर लॉस होता है। तो इसको एक टाइप का इफेक्ट बोला जाता है, that is known as ferranti effect. इस इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए receiving station पे मेन लाइन और न्यूट्रल लाइन के बीच में शंट रिएक्टर को कनेक्ट करते हैं, जो कि कैपेसिटिव करंट को कंपोनसेट करता है, जिसके कारण Ferranti effect रिड्यूस हो जाता है।
जब ओवरहेड transmission line का लेंथ 80 किलोमीटर तक रहता है तो उसको शॉर्ट transmission लाइन बोला जाता है। जब conductor का लेंथ 80 किलोमीटर से 250 किलोमीटर तक होता है तो उसको मीडियम transmission लाइन बोला जाता है। जब ओवरहेड conductor का लेंथ 250 किलोमीटर से ज़्यादा होता है तो उसको लॉन्ग transmission लाइन बोला जाता है। जब हम लोग transmission लाइन के थ्रू पावर को ट्रांसमिट करते हैं तो resistance, capacitance and inductance ये तीनों फैक्टर जो है वो एक टाइप का ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करता है। Transmission लाइन में जो resistance और inductance होता है वो सीरीज में रहता है और जो capacitance होता है वो पैरेलल में रहता है, जिसके कारण conductor में पावर लॉस होता है। Ferranti effect में capacitance को कंसीडर करते हैं क्योंकि हाई capacitance होने के कारण Ferranti effect अकर होता है। तो इस तरह से कोई भी टॉपिक को अगर आप एनिमेशन के थ्रू समझना चाहते हैं तो चैनल को SCBRIBE कर लें
और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियोज आप तक पहुंच सके।